Hello and welcome to loveneeshsirkiclass. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 38, जो कि कक्षा सातवीं के विद्यार्थियों के लिए है। यह ली गई है विज्ञान विषय से और आज इसमें हम फिर से एक बार पाठ प्रकाश को जारी रखेंगे, जिसमें हम चर्चा करेंगे दक्षिण या वाम की। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखो, सबसे पहले चित्र नंबर एक और चित्र नंबर दो दिया गया है। इन्हें आप ध्यान से देखना, फिर आज का टॉपिक आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। समतल दर्पण से बनने वाले प्रतिबिंब में कई रोचक विशेषताएँ होती हैं। इनमें से कुछ से आप पहले से ही परिचित हैं, जैसे कि दर्पण में बना प्रतिबिंब सीधा होता है, प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है। और अब प्रतिबिंब की एक और विशेषता जानने का समय आ गया है, आइए इसे समझते हैं। देखिए, ये जो दो विशेषताएँ अभी-अभी हमने समझी, ये तो हमने पहले से ही जानी, क्योंकि पिछली वर्कशीट में हमने ये जाना था ना कि जो समतल दर्पण में प्रतिबिंब बनता है वो हमेशा सीधा बनता है, ठीक है, और उस प्रतिबिंब को हम किसी पर्दे या स्क्रीन पर प्राप्त नहीं कर सकते। तो आइए आज इसके बारे में एक और रोचक विशेषता जानते हैं और देखते हैं कि वो विशेषता कौन सी है। यहाँ पर चित्र नंबर तीन जरा ध्यान से देखना। तो ये है जब वाम यानी बायां बने दायां, है ना रोचक। जब आप समतल दर्पण में अपना प्रतिबिंब देखते हैं तो यह बिल्कुल आपके जैसा प्रतीत होता है। होता है या नहीं होता? किसी और का प्रतिबिंब तो नहीं होता ना। लेकिन आप तथा दर्पण में आपके प्रतिबिंब के बीच एक दिलचस्प अंतर है। क्या अंतर है? आइए निम्नलिखित गतिविधि करें। समतल दर्पण के सामने खड़े होकर अपने प्रतिबिंब को देखिए। भाई आप भी जल्दी से समतल दर्पण में यानी कि शीशे में जाकर अपना प्रतिबिंब देखिए। अपना दक्षिण यानी कि दाहिने हाथ को ऊपर उठाइए, दाहिने हाथ को, इस राइट हैंड को ऊपर उठाइए और देखिए कि आपका प्रतिबिंब कौन सा हाथ ऊपर उठाता है। जब आप अपना दाहिना हाथ ऊपर उठाओगे ना, दायां हाथ, तो आपका प्रतिबिंब पता है कौन सा हाथ ऊपर उठाएगा? वो होगा उसका बायां भाग, बायां हाथ, ठीक है।
अब फिर अगली स्थिति, अब अपने वाम यानी बाएँ कान को स्पर्श कीजिए। बिल्कुल ऐसे करके देखो भाई, अपने जो लेफ्ट वाला कान है ना उसको टच करो और ध्यान से देखिए कि आपका प्रतिबिंब किस कान को स्पर्श करता है। तो आप पता क्या पाएंगे कि वो दाएं कान को, जो दायां कान है ना, आप यहां लिखोगे दायां कान, वो किसको स्पर्श कर रहा होगा प्रतिबिंब? दायां कान को। ठीक है, तो ये बहुत मजेदार और रोचक चीज है। तो अवलोकन क्या किया आपने? आप देखते हैं कि प्रतिबिंब में दायां बायां और बायां दायां दिखाई देता है। केवल पार्श्व में ही यह अदला बदली हुई है, प्रतिबिंब उल्टा नहीं दिखता है। पार्श्व का मतलब पता क्या होता है? केवल साइड सी, यानी जो आपका राइट चीज है वो लेफ्ट में दिखाई दे रहा है और लेफ्ट चीज राइट में दिखाई दे रहा है, केवल इसी में ही अदला बदली हुई है। लेकिन जो प्रतिबिंब है वो कभी भी उल्टा नहीं बनता, वो सीधा ही बनता है। क्या कभी ऐसा होता है कि आप बिल्कुल सीधे खड़े हो और आपका प्रतिबिंब उसमें पैर ऊपर हो और सर नीचे हो? ऐसा कभी हो सकता है? नहीं ना। तो दर्पण द्वारा प्रतिबिंब में इस प्रकार के बाएं दाएं उत्क्रमण को पार्श्व व्युत्क्रमण कहते हैं। थोड़ा सा मुश्किल शब्द है, कोई बात नहीं, याद कर लो। पार्श्व व्युत्क्रमण कहते हैं, याद रहेगा। तो चलो अब चलते हैं अपने आसान से प्रश्न उत्तर पर। पहला प्रश्न है, प्रत्येक में कोष्ठक में दिए गए उपयुक्त शब्द से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। यानी जो ब्रैकेट में आपको ऑप्शन दे रखी है ना, उन्हीं में से ही आपको अपने रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। तो समतल दर्पण द्वारा बनने वाला प्रतिबिंब सदैव सीधा होता है या उल्टा होता है? तो आप लिखेंगे सीधा। यहाँ पे क्या लिखेंगे? सीधा। फिर है, वस्तु का बायां भाग दर्पण में कैसा दिखाई देता है? दायां। आप लिखोगे यहाँ पर दायां। और वस्तु का दायां भाग दर्पण में कैसा दिखाई देता है? आप लिखेंगे बायां, क्योंकि मैंने अभी अभी आपको समझाया। देखो तुकबंदी भी बन गई कि दर, दायां भाग दर्पण में दिखेगा बायां, और मैंने अभी अभी आपको समझाया। फिर इसके बाद है प्रश्न नंबर दो। प्रश्न नंबर दो है, ऐसे दो और उदाहरण लिखिए जहां आप दी गई गतिविधि की घटनाएं देखते हैं। यानी जैसा अभी अभी आपने शीशे में इस गतिविधि को करके देखा, तो अपने डेली लाइफ में से ऐसे दो और उदाहरण लिख सकते हैं जहां पर आप ऐसी गतिविधि होते हुए देखते हैं कि आप दायां हाथ उठाएं तो बायां नजर आए, बायां हाथ उठाएं तो दायां नजर आए। एक तो देखो कौन सा हो सकता है ऐसा उदाहरण, पानी। भाई जब पानी में आप अपना प्रतिबिंब देखे देखोगे तो उसमें भी आपको ऐसे ही नजर आएगा। और दूसरा है स्टील की स्टील की नई प्लेट। अगर आप बिल्कुल स्टील की नई प्लेट में देखेंगे ना, वहाँ पर भी आपको ऐसा ही नज़र आएगा कि आपका दायां हाथ बायां नज़र आएगा और बायां हाथ दायां नज़र आएगा। समझ गए? तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस चैनल और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और टेलीग्राम ऐप पर हमारा चैनल loveneeshsirkiclass, उसको ज्वाइन करना ना भूलें, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लेकिन ये भी याद रखना है, घर से बाहर निकलते समय मास्क अवश्य लगाएं और जब भी आपकी बारी आए कोरोना का टीका अवश्य करवाएं ताकि हम कोरोना से बच सकें। तो कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।